यदि आप अपने जीवन में संघर्ष कर रहे हैं तो हमारे साथ मिलकर प्रार्थना करें और अपनी प्रार्थना विनतियों को हमें भेजें। प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में कार्य करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आप विपरीत समय से होकर गुजर रहे हों, आप विपरीत समय से होकर गुजर रहे हों, संकट, परेशानियां, दुख, बीमारियां आपके जीवन में हों, आप निराश हो रहे हों, दुखी हो रहे हों, परेशान हो रहे हैं, चिंतित हो रहे हैं, तो आज परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है। परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है कि ऐसे समय में आपको क्या करना है। जब आप विपरीत समय से होकर गुजर रहे हैं तो ऐसे समय में आपको क्या करना चाहिए। हम अय्यूब के जीवन में देखते हैं, अय्यूब के जीवन में बहुत सारे दुख आए, बहुत सारी समस्याएं आई, मानो ऐसे लगा कि सब कुछ समाप्त हो गया, सब कुछ उसका नष्ट हो गया, उसका शरीर भी नष्ट होने लगा। परंतु इन सब के बीच में अय्यूब ने अपनी आशा को नहीं छोड़ा। उसने फिर भी परमेश्वर पर आशा को लगा के रखा, फिर भी उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा। और यही काम आपको करना है। जब आप जीवन के विपरीत समय से होकर गुजर रहे हैं, ऐसे समय में आपको परमेश्वर के ऊपर भरोसा रखना है, ऐसे समय में आपको उस पर आशा लगाए रखना है, क्योंकि वो आपकी आशा को पूरा करने वाला परमेश्वर है। बाइबल कहती है कि जो कोई उस पर विश्वास करता है वो कभी भी लज्जित नहीं होता, परमेश्वर उसे लज्जित नहीं होने देता है। तो इसलिए आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि विपरीत समय में परमेश्वर पर आशा लगा के रखें। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे अय्यूब की किताब, उसका 19 अध्याय और 25 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है और वह अंत में पृथ्वी पर खड़ा होगा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है, अय्यूब ऐसे विपरीत समय के बीच में इस बात को अनाउंस करता है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है, और कहता है कि मुझे तो निश्चय है, मुझे तो इस बात का विश्वास है, मुझे तो इस बात का भरोसा है कि जो मुझे छुड़ाने वाला है वो जीवित परमेश्वर है, वो मुर्दा नहीं है, वो मृतक नहीं है जो मेरी प्रार्थना को न सुन सके, जो मुझे छुड़ा न सके, परंतु वो तो जीवित परमेश्वर है, सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, जिसके लिए कोई काम असंभव नहीं है। मुझे तो निश्चय है कि वो जीवित है, मेरा छुड़ाने वाला, और अंत में वो इस पृथ्वी पर खड़ा होगा। दूसरे शब्दों में कि मुझे वो छुटकारा देगा, मुझे वो इस परिस्थिति से छुड़ाएगा, मुझे इस वर्तमान संसार के दुखों से वो छुटकारा देगा, वो मुझे निश्चय छुड़ाएगा।
दोस्तों, यही विश्वास परमेश्वर चाहते हैं कि आपके और मेरे अंदर हो। हमारे अंदर भी यही विश्वास होना चाहिए कि मेरा छुड़ाने वाला, मेरा बचाने वाला, मेरा चंगा करने वाला, मेरा प्रबंध करने वाला जीवित परमेश्वर है, जिंदा परमेश्वर है। वो मुर्दा नहीं है कि हमारी बातों को सुन न सके, हमारी प्रार्थना को सुन न सके, हमारी ओर देख न सके, हम पर अपनी नजरें लगा न सके और हमारी सहायता न कर सके। वो जीवित परमेश्वर है, वो जिंदा परमेश्वर है। बाइबल कहती है कि उसकी नजरें अपनी धर्मी जनों पर लगी रहती हैं कि उनकी सहायता में वो अपनी सामर्थ्य को दिखाए। वो जीवित है, वो जिंदा है, आपका छुड़ाने वाला। तो यदि आप इस समय विपरीत समय से होकर गुजर रहे हैं तो इस विपरीत समय में इस बात को आप याद रखें कि आपका छुड़ाने वाला जीवित है, आपको छुटकारा देने वाला जीवित परमेश्वर है और निश्चय वो आपको छुटकारा देगा। तो अय्यूब की तरह अपने अंदर इस विश्वास को रखें कि आपका छुड़ाने वाला जीवित परमेश्वर है, वो निश्चय आपको इन सब परिस्थितियों से छुटकारा देंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो Prayer Center में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
यदि आप आज के बाइबल के वचन का पोस्टर चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर कांटेक्ट करें। धन्यवाद।
सभी भाई बहनों को जय मसीह की। मैं यूपी से बोल रही हूँ और मेरी गवाही ये है कि प्रभु ने मेरे जीवन में बहुत काम किए हैं। जैसे मैं सबसे पहले जब मैंने मसीह में मिली, मैं जाना शुरू किया तो मैंने बोला बस ऐसे कि मेरा मकान हो जाए, और एक साल में तो नहीं हुआ लेकिन बहुत जल्दी हो गया। मैं बहुत बहुत बीमार रहती थी, प्रभु ने मुझे चंगाई दी, छोटी-छोटी चीज़ों में चंगाई दी। अभी भी मैं, क्योंकि मैं बहुत सीवियर बीमार रहती हूँ, तो मैं कभी भी prayer हाउस में prayer करवाती हूँ amrita masih से या, अ, अ, ब्रदर से, तो मेरी जो भी मैं prayer करवाई हूँ तो उससे मुझे पूरा आराम मिलता है। उसके अलावा मेरे दो भाइयों की हालत फरवरी में बहुत ख़राब हो गई थी, एक को कैंसर हो गया था, एक वेंटिलेटर पे थे। दोनों के लिए मैंने, अ, prayer करवाई और वो दोनों लोग ठीक हो गए। मैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और अमृता सिस्टर और पीके ब्रदर का कि उन लोगों के वहाँ मैंने कॉल किया और मैं हमारे लिए prayer की गई, और मैंने जो भी prayer करवाई है मुझे नहीं याद कि वो मेरी पूरी ना हुई हो। कभी कभी तो मैं ना गवाही दे पाती हूँ ना कॉल कर पाती हूँ, बस प्रभु से बात कर लेती हूँ। उस बात में ही प्रभु इतना सुन लेते हैं कि प्रभु कर ही देते हैं उस काम को। तो मैं तो प्रभु को बहुत मानती हूँ और सबको मतलब मानना चाहिए। बहुत अच्छे, बहुत दयालु हैं हमारे यीशु मसीह, और इसके लिए मैं बहुत बहुत परमेश्वर को धन्यवाद कहती हूँ, कोटि कोटि धन्यवाद कहती हूँ। और अमृता सिस्टर और पीके ब्रदर खूब आगे बढ़े, उनकी मिनिस्ट्री खूब आगे बढ़े और बहुत, मुझे बहुत खुशी है सब लोगों से मिलने में। प्रेयर जो करवाती हूँ वो पूरी होती है। तो सभी भाई बहनों को जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का इस सुंदर सी शाम में प्रभु का धन्यवाद करते हैं। मैं आशा करती हूँ कि आपने वचन को सुनकर आशीष पाई है और सामर्थ पाई है। आपका छुड़ाने वाला जीवित है और आज की शाम में आप इस बात पर विश्वास कर लीजिए कि आप हर प्रकार की समस्या से छुड़ाए गए हैं। सो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं सामर्थ्य दयालु हमारे प्यारे पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप भले पिता हैं, आप हम सबसे प्रेम करने वाले पिता हैं, हम आपका धन्यवाद करते हैं। आज जितने भी भाई बहन बच्चे नौजवान बुजुर्ग हमारे साथ इस प्रार्थना में शामिल हैं, जो लोग पहली बार प्रभु इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं या फिर पहली बार इस प्रार्थना में हमारे साथ शामिल हुए हैं, प्रभु हम उनके लिए आज दुआ करते हैं कि उनके जीवन में जो भी समस्या पाई जाती है, यीशु के नाम से आज उन बातों से वो छुटकारा पाएं। यीशु आप उनके हृदय में आकर वास करें। यीशु आप उनके जीवन में आइए प्रभु, ताकि उनके जीवन बदल जाएं, उनके हालात बदल जाएं। प्रभु जी मेरे परमेश्वर, मैं धन्यवाद करती हूँ आपकी उपस्थिति के लिए। आज की शाम में प्रभु आप हमारे मध्य उपस्थित हैं। प्रभु हम धन्यवाद करते हैं आपकी होली प्रेजेंस के लिए, आपके पवित्र आत्मा के लिए, उस अलौकिक अद्भुत आश्चर्यकर्म करने वाले आत्मा के लिए प्रभु हम तेरा धन्यवाद करते हैं जो हमारे मध्य में है, हमारे जीवनों में है। मैं धन्यवाद करती हूँ आज जितने लोग परमेश्वर इस प्रार्थना को सुन रहे हैं प्रभु, जो भी उनके लाइफ के इश्यूज हैं वो तेरे पास जब आए तो पिता आपके पास से परमेश्वर वो सोल्यूशन, उपाय, इंतजाम, छुटकारा, चंगाई, बहाली प्रभु अपने जीवनों में देख सके परमेश्वर। Thank you Lord Jesus, क्योंकि आप भले पिता हैं और आप अपने बच्चों की कुशलता से, खुशियों से, उनके आनंदित रहने से प्रसन्न होते हैं परमेश्वर। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु, आज के वचन के लिए विशेष रूप से धन्यवाद करते हैं। आपने उत्साहित किया प्रभु, आपने वचन के द्वारा मजबूत किया प्रभु कि हमें यह निश्चय है कि हमारा छुड़ाने वाला जीवित है, वो हमारे लिए मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु जी। और आज जितने भाई बहनों ने इस बात पर विश्वास किया कि उनके छुड़ाने वाला जीवित है, तो प्रभु आज उनके जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्म होने पाए परमेश्वर पिता। प्रभु आप अद्भुत आश्चर्य कर्म, मिरेकल करने वाले परमेश्वर हैं, जो मनुष्य के लिए असंभव है, जो सबके लिए असंभव है, मेरे परमेश्वर वो आपके लिए पॉसिबल है लॉर्ड। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, आज दिन भर में यदि कोई भी ऐसा काम जो आपको नहीं भाया प्रभु, हम उन्हें आपके आगे मानते हैं और क्षमा मांगते हैं। यीशु आप हमें क्षमा करें और हमें मौका दें कि हम आगे बढ़ सकें पिता, हम आपके राह में चल सकें, आपके वचन के बताए हुए उस मार्ग पर चल सके। मेरे परमेश्वर आप सहायता करें प्रभु। आज जितने लोग प्रभु बंधनों में हैं, प्रॉब्लम्स में है, बीमारियों में है, डिप्रेशन में है, एंजाइटी में है और नाना प्रकार के कर्जों में है, बहुत समस्या में है प्रभु जी, बहुत कुछ उनके लाइफ में डिस्टर्बेंस है परमेश्वर प्रभु, उनका माइंड परमेश्वर पिता बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है प्रभु। तो मैं प्रार्थना करती हूँ कि आज प्रभु इनको ये बात का निश्चय करे मेरे प्रभु जी, आज इनके मन में ये निश्चय हो पिता कि इनका छुड़ाने वाला जीवित है। प्रभु यीशु आप इन्हें हर प्रकार की एंजाइटी, हर प्रकार के डर से आप छुटकारा दें, डिप्रेशन से आप छुटकारा दें प्रभु, हर प्रकार के प्रभु बीमारियों से आप छुटकारा दें। कोई भी बीमारी इनके शरीरों में कार्य न करने पाए, कोई भी बीमारी प्रभु बढ़ने न पाए। यीशु के नाम से उन बीमारियों से हम कहते हैं, कैंसर की बीमारी से, पैरालाइज की बीमारी से, ट्यूमर से, अल्सर से, शुगर से, बीपी, थायराइड, अर्थराइटिस, हर प्रकार के रोग से हम कहते हैं नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से, नष्ट हो यीशु मसीह के नाम से, इनके शरीर से नष्ट हो जाओ यीशु के नाम से। प्रभु तेरे लोग चंगे हों यीशु के नाम से, क्योंकि प्रभु तूने वचन में कहा है प्रभु कि मैंने तुम्हारे रोगों को अपने ऊपर सह लिया है। यस my Lord, आपने जो रोग अपने ऊपर सहे हैं, आपने अपने लोगों को आजाद किया है उन बीमारियों से पिता। Thank you Father, thank you Father. आपने अपने ऊपर प्रभु उन सिकनेस को, उन बीमारियों को पिता आपने उठाया है परमेश्वर। और आज I command every sickness get out in the name of Jesus Christ, get out in the name of Jesus Christ. Thank you Father, धन्यवाद पिता, तेरे नाम ने पिता इनके जीवन में कार्य किया है प्रभु। धन्यवाद कि तेरे नाम से प्रभु ये लोग, ये बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग लोग इस बीमारी से जिससे जूझ रहे हैं प्रभु आजाद हो गए हैं। धन्यवाद पिता। मेरे प्रभु जी, मैं धन्यवाद करती हूँ कि आपने इन्हें दुष्ट आत्माओं से छुटकारा दिया है। यदि कोई भी दुष्ट आत्मा इनके फैमिली में, इनकी लाइफ में है, यीशु के नाम से उस ईवल को हम नष्ट होने की आज्ञा देते हैं, जाने की आज्ञा देते हैं यीशु के नाम से। परमेश्वर पूर्ण छुटकारे को हम यीशु के नाम से इनके जीवन में खोलते हैं। धन्यवाद परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ यीशु, मैं दुआ करती हूँ आपके सामर्थ्य नाम से कि आज हर प्रकार के प्रॉब्लम्स, डर, हर एक चिंता, हर एक व्याकुलता, हर एक घबराहट प्रभु यीशु के नाम से चली जाए। पारिवारिक कलेश चले जाएं, हर प्रकार के लड़ाई झगड़े उत्पन्न करने वाली आत्माएं चली जाएं यीशु के नाम से। Thank you Father, thank you Jesus कि आपने हम सब की विनती प्रार्थनाओं को सुना और आज प्रभु हर एक जन को ये निश्चय हो गया है कि उनका छुड़ाने वाला जीवित है। Thank you Lord. आज रात में अच्छी नींद दे पिता, सुकून भरी नींद दे, अपने वचन को पिता स्टडी करने के लिए वचन के रहस्य में पिता आप अपने बेटे बेटियों को बढ़ाएं मेरे खुदा। होने दीजिए कि आपके लोग प्रार्थना और संगति में बढ़े रहें मेरे पिता।
जितने भाई बहन सेवा कार्यों में हमारे साथ शामिल होते हैं उन्हें आशीष दीजिए। जिन्होंने बोया है, जिन्होंने अपने प्रेम को प्रभु जी तेरे राज्य में बीज के द्वारा प्रकट किया है, यीशु मसीह उन्हें आशीष दे मेरे पिता, क्योंकि आप अपने लोगों को बढ़ाते हैं मेरे परमेश्वर। Thank you father, सब कुछ आपके हाथों में देते हैं प्यारे यीशु। आपने हमारी सुनी है पिता, आपने उत्तर हाँ में दिया है परमेश्वर, आपने अपने लोगों को फ्री किया है परमेश्वर, आपने उनको पिता हर प्रकार के बंधनों से आजाद किया है प्रभु जी। और धन्यवाद, एक एक प्रार्थना जो भेजी गई है आपके लोगों के द्वारा वो सुनी गई, उनका उत्तर हाँ में मिला है, क्योंकि हर एक बात प्रभु तुझ में हाँ और आमीन में होती है पिता। Thank you Lord Jesus. सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हुए प्रार्थना विनती यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन। यदि आपने इस प्रार्थना और वचन के द्वारा आशीष पाई है, यूँ ही हमारे साथ में सुबह शाम की प्रार्थनाओं में आप शामिल होएं, वचन में बने रहें, प्रार्थनाओं में बने रहें और विशेष रूप से अपनी गवाहियों को हमें जरूर से भेजें, क्योंकि यीशु ने जो आश्चर्य कर्म आपके जीवन में किया है उसको सुनकर बहुत से लोग हैं जिनका जीवन प्रभु की ओर बढ़ता चला जाएगा। सो प्रभु आप सबको बहुत आयत से आशीष दे। जय मसीह की।